गाउन के सितियों रविशक्ताओं को AVPS News के मादिम से सरकार तक पहुचाने का सिलसला जारी रत्ते हुए हमारी टीम जिला हापुट के ब्लॉक सिंभावली में इससे स्पीर नगर दत्याना गाउन पहुची इस समय सुनीता देवी को गिरामबाचोय ने अपना प्रिधान जुनकर उनने यहां के विकास के जिम्मेदारी स्वपी है बरतमान प्रिधान गाउन में विकास कारे बहता तरीके से कराया जा रहे हैं लगवग 36 की अवादी वाला यह गाउन जिला मुख्याले से 26 किलो मिटर दूर तो वहीं ब्लॉक से इस गाउन के दूरी मातर 7 किलो मिटर ही है लगवग 1160 मिटर वाला यह गाउन विकास के पत पर अग्रिधित है गाउन की मुझूदा इस सिती से रूबरू होते हुए हमने पाया कि गाउन में लगवग 300 रातनकार धारत है साथ ही यह भी पता चला कि गाउन में एक भी पैंसल नावारती नहीं है बात अगर सिक्षा के सरके की जाए तो गाउन के जूनियर अवन प्राइमरी बिध्याले में लगवग 320 बच्चे अध्यन रथ है बहीं बात अगर बिकास कार्यों की की जाए तो बर्तमान प्रधान द्वारत गाउं में पेजल अपूती बिवस्ता दुरुस्त रखने के लिए 12 हैंड़ पंप लगवाए गए हैं वह 20 हैंड़ पंप और सरकार से लगवाने की मांग है महीं बिजली बिवस्ता दुरुस्त रखने के लिए 18 विधुद पोल, 3 विधुद ट्रांसफार्मर, 2 सोला लाइटे भी रगवाई गई हैं बर्तमान प्रधान द्वारा गाउं में सिसी राइस रोड, खड़नजे, पाने निकासी के लिए नाला स्कूल में बाउंडरी, पंचायद घर, प्रधान मंतरी अवास योजना के तहट आवाज, तथा स्वच्छ वारत निसन के तहट सोचालों का भी निर्माड कराया गया है ABPS News Team से बात करते हुए ग्राम प्रधान प्रतिनिदी ने सिसी राइस रोड, इंटर कॉलिग, स्वास्थे केंडर, खेल का मैदान, बाराद घर, संसंग घर, पाने निकासी के लिए नाला, बिजरी घर, प्रधान मंतरी अवास योजना के तहट आवाज, तथा स्वच्छ व पानी रुक जाता है, इसलिए गाउं की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, सबी रास्ते खराब होने की वज़े से लोगों को बहुत बड़ी परेशानी बढ़ गई है, और पानी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कि गाउं में जो सरकारी नल है, वो सब टूटे फूटे पड़े रहते हैं, पानी नहीं मिल पा रहा है, किसी भी तरह की कोई सुधा गाउं में नहीं मिल रही है, सरकार इस बात की तरफ कोई जाननी दे रही है, बार बार जाते हैं, दक्का खायक चल जाते हैं, कोई पूछ नहीं रहा है, सुन नहीं रहा है, हर तरह से गा जिला हापू